साचे मन से हम करें सूर्य का गुणगान साचे मन से हम करें सूर्य का गुणगान सूरज देवता आपको बारंबार प्रणाम हमारा बारंबार प्रणाम साथ घोड़ों के रत पर पात हो असवार साथ घोड़ों के रत पर आत हो असवार ए दिन कर देवा तुमें नमन है सो सो बार हमारा नमन है सो सो बार तुमसे बढ़कर है नहीं प्रभु किसी का तेज तुम्रा आरा धन रवी देता बूध विवेक है देवा मात मुकुट है स्वर्ण का गल मुक्तन की माल भक्त जनों के संकट को पल में देते टाल है देवा रवी वार प्रिय मानते रवी जो अर्ग चड़ा रवी वार प्रिय मानते रवी जो अर्ग चड़ा बोतिक सुख सब भोग के अन्त वेकुंठ को जाए वो प्राणी अन्त वेकुंठ को जाए सारे ग्रह तुमरी प्रभू परिकमा है लगाए सारे ग्रह तुमरी प्रभू परिकमा है लगाए तुमरे तेज से रवी तेज सभी ग्रह पाए देवा तेज सभी ग्रह पाए सुर्य देव प्रत्यक्ष है सुर्य देव साक्षात सुर्य देव माता पिता सुर्य बंधु भ्रात हमारे सुर्य बंधु भ्रात दिन कर देवा है करे अंधकार का विनाश जिवन में भरते है प्रभू उर्जा और परकाश रवातो उर्जा और परकाश तन मन धन अर पण करो सुर्य मंत्र करो जाब पाप ताप मिट जाएंगे कट जाएं संताप सबी के कट जाएं संताप गायत्री का मंत्र भी सूरज के मन भाए साचे मन से जो जपे मुक्ति का फल पाएं वो बता एक सो आठ माला जपे नाम जपे दिन रात सुर्य देव भगवान का पाता आशिरवाद वो बता कूंगे को वाणी मिले अंधन को मिले ने भव का ताप सताए ना नाम जपे दिन रैन रभी का कंचन थार सजाई के रोली मोली के साथ अरग्य चड़ाएं आपको देना आशिरवाद प्रभुजी देना आशिरवाद पूर्व दिशा से हो उदे सुर्य देव भगवान अंधकार सब मेटते जग जाता है जहान ये सारा जग जाता है जहान चंदन कावंदन प्रभु आप करे सुईकार माथा चर्णन तेकते करते जै जैकार है देवा करते जै जैकार हम आज तुम्हें भगवान राम की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुम्हें राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुम्हें राम का ना बन जाते बिगड़े का हुआ विवाह सपन सभी मिल मंगल गाए हैं भरत के मामा यूधा जित फिर वहां पे आए हैं बोले दशरत से मैं आपसे अग्या चाहता हूं कुछ दिन मैं न निहाल भरत को ले ही जाता हूं बोले दशरत पहले हमें अयोध्या जाना हैं समाचारिन के विवाह कभी तो सुनाना हैं फिर तो आयोध्या प्रस्थान की करने लग तैयारी तभी गर्जना आसमान में हुई बड़ी भारी कैसा भयंकर सोरह चिंता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का बोले दशरत विश्वा मित्र से कैसा है ये शोर पक्षी भयंकर धोन करके उड़ रहे हैं चारों आई भयंकर आधी जिससे लगे पेड़ गिर ने फिर तो दिलासा दिलवाई गुरु विश्वा मित्र ने बोले मत घबराओ राजन मेरे होते हुए हिम्मत है किस दुर्जन की जो आके तुम्हे छुए फिर तो विश्वा मित्र न किया उसी वो रहे ध्यान देखा क्रोध में भरके क्यूं आए है परशूरां आने का पर योजन सब ही पूछन चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का देखा क्रोथ से परसुराम की आखें हो गई लान सिरीराम से परसुराम ने फिर ये किया सवाल शू का धनुस पिनाक राम क्यूं तुमने तोड़ा है कर दिया भंग स्यू की गरिमा को भी ना छोड़ा है अपने आपको समझ रहे हो बहुत बड़ा योधा मेरे पास भी एक धनुस है खुद विश्नुजी का सच में ही जो योता हो तो इसकी डोर चड़ाओ महारती तुमको जब मानू इसको आप चलाओ परशुराम की सुन बाते भगवन मुसकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का लेके धन उस फिर सिरी राम ने उसकी डोर चड़ाई परशु राम भी समझ गए खुद विश्णू है रघुराई बोले राम ये वार धन उसका खाली ना जाए बोले परशु राम कहां पे इसको अभी चलाए बोले परशु राम आप इतनी किर्पा कर दो पुन्य लोक जीते तप बल से नश्ट उन्हे कर दो मैंने ये भूमी कभी कर दी है कश्यप कोदान मिट जाएगा इसके साथ ही मेरा भी अभिमाँ परशु राम महेंद्र परवत पर चले जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोत्या में शीराम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगले काम फिर तो आयो ध्यान गरी को किया सबने ही प्रश्ठान जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगले काम फिर तो आयो ध्यान गरी को किया सबने ही प्रश्ठान नगर के वासी खुसी मनाए हो रहे मंगल गान अपनी पत्नियों सहित नगर में आये चारों भाई तीनों ही माताई देखके भूली नहीं समाई रीति रिवाज से बहुओं का है ग्रिह परवे सिकराया पुत्र वधुओं का व्योहारे है सब के मन को भाया युद्धा जित फिर दश्रत जी से रहे है विंती के भरत और सत्रूघन को अब भेजो हमारे घय फिर ननिहाल को दोनों भाई चले ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में स्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का राम लखन लग गए मात बिता की सेवा करने हो गए चर्चे उनके सोडे के फिर तो घर घर में राज काज के काम में राम तो हाथ बताते थे निर्बल की मदद करें दुष्टों को भगाते थे राजा दश्रत से भी बढ़कर राम तो थे दयावान देख के राजा दश्रत ने ये मन में लिया है था मुझसे भी अच्छा राज ये राम चलाएंगे राम राज में दीन हीन कोई न रह पाएंगे मंत्री गड़ों को फिर राजन ये बात बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में त्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े काम बोले दस रत मंत्रियों से अब बृद्ध मैं हो आयां जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े काम बोले दस रत मंत्रियों से अब बृद्ध मैं हो आयां साथ समय के होने लगी है जर जर ये कायां शोप के राज राम को कुछ करना चाहिए विसरां राम के राज तिलक का कर दो अब तो तुम ऐलां सभी पडोसी राज्यों में ये नीमंत्रण दे आओ आदर सहित सभी को राज तिलक में बुलवाओ दशरत की सुन बाते वो मन में हर शाय है नीमंत्रण सब राज्यों में फिर वो तो भिजवाई है खुसी खुसी सब फिर तो आयोध्या नगरी आते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगडे का सबका स्वागत फिर तो है बड़ी धूम धाम से हुआ राजा दश्रत ने उन सब से विंती की है या राम का राज तिलक करने की मेरी है इक्छा इस बारे में अपनी सेहमत आप भी दियो जता एक स्वर सबने मिलकर फिर तो यही कहा सिरी राम से अच्छा राजा हो ही नहीं सकता बोले गुरू वसिष्ठ से रसरत इतनी अरज हमारी राम के राज तिलक की गुरुवर करवाओं तैयारिन अपने अपने काम में फिर तो सब लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा अयोग्या में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का रानी को सल्या की दासी दोड़ी दोड़ी आई माता कौसल्या को सारी बाते हैं बतलाई खुस होकर कौसल्या बोली जीओ बरस हजार हीरे मोती दिये उपहार में रत्न जड़ते एक हार लेकिन रानी के केई की दासी मन्थरा थी राम राज की बात तो सको अच्छी नहीं लगी सोचा राज आयोध्या अब तो राम जो पाएगा मान कैके ईरानी का फिर तो घट जाएगा बड़े ही उसके मन में कूब विचार ही आते हैं पावन कथा सुनाते हैं पावन के जन्वायोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते हैं बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते हैं बिगड़े का फिर मन्थरा दासी कैकेई के पास आई हैं राम के राज तिलक उसको खबर सुनाई हैं सुनकर सुभ समाचार कैकेई प्रसन हुई भेट अनेक खुसी से मन्थरा दासी को दी लेकिन भेट तो दासी मन्थरा ना करती सुईकार बोली रानी कैकेई तुम कुछ तो करो विचार राजा होंगे राम को सिल्या राजमाता बन जाए आपके साथ भरत का भी फिरमान तो घट जाए विचार कैके ही रानी के बदल ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगडे का मैं ले वस्त्र पहन के के इकोप भवन में आई मन्थरा की बातों का उस पर दिया है असर दिखाई गई धरा पे लेट के केई बिखराएं है केश आती प्रिय ये राम कभी आज होने लगा है द्वें फिर तो राजा दश्रत भी महलों में आते हैं पर के केई को अपने कच्छ में ना पाते हैं कोप भवन में हैरानी कुछ दासियों ने बदलाया कोप भवन का नाम सुना तो उनको अचरज आया फिर तो कोप भवन में राजा दश्रत जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगड़े कां लगे पूछने राजा दश्रत या कर कोप भवन जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगड़े कां लगे पूछने राजा दश्रत या कर कोप भवन रूठने का है प्रिये बताओ क्या है ये कारन तुम रूठी हो खुसी मना रही प्रजा ये सारी राम के राज तिलक की पूरी हो गई है तैयारी सुनकर रानी कैके इने फिर दस रत से कहा देवा सुर संग्राम में की थी मैंने तुम्हारी रच्छा वचन दिये दो आपने मुझे को उनको कर लो यार देने होंगे तुमको वो ही दोनों वचन तुआ जो मागोंगी वो दुंगा विश्वास दिलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में सीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां अच्छा सोभाव था कैके का हो गया बड़ा गठोर बोली ऐसा है तो राजन सुन्लो करके गओर रघुगुल की मर्यादा से तुमको ना फिर ना है दिये वचन जो मुझे को दो उन्हें पूरा करना है रामस थान पे पुत्र भरत का राज तिलक हो जाए सुना जो राजा दशरत ने तो सर है चकराया ये सुनने से पहले मुझे को क्यों ना काल आया गिर कर धरा पे फिर तो वो मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का थोड़ी देर में फिर वो मुर्छा से बाहर आयें बोले हैं कुल घात नी क्या तुमने मांगा हाई भरत से भी जादा कहीं राम तुम्हें मानते हैं कपट तुम्हारे मन में इतना नहीं जानते हैं हाथ जोड़े कर फिर तो दशरत करने लग विंती राम वियोग है पाप निये ना सह पाऊंगा कभी रानी कैके इने पर उनकी बात नहीं मानी जो ना बचन निभाने थे तो क्यूं बन गैदानी बार बार राजा दशरत मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का फिर तो संदेशा कैकेई ने है राम को भिजवाया कौप भवन में सिरी राम को ही है बुलवाया मात पिता के चर्णों में किया ते ही पहना राजा दश्रत के मुह से बस निकला है हेरा बहते असरू आँखों से बोल नहीं पाए बोले राम ये आपने हालत कैसी ली है बनाई बोली के के ई राम मैं तुम्हें बताती हूँ करोगे आज्या पालन तो मैं सब समझाती हूँ सिरी राम आज्या पालन का वचन निभाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नाव बन जाते बिगडे का जो सुमरे राम का नाव बन जाते बिगडे का अपना प्रयोजन कैके इने राम को बताया भरत को राजा और वनवास है तेरे लिए चाहा है लग जित ये कैसे अपना वचन निभाएंगे दिये हुए वचनों से क्या ये मुकर ही जाएंगे बोले राम जो चाहो माता प्राड भी दे दूंगा कुल की मर्यादा को लेकिन कायम रखूंगा राम कैके का दसरत सुन रहे थे समवाद ना जाओ मुझे छोड़िक बेटा करने लगे फर्याओं लेकिन राम तो दिया पिता का वचन निभाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्ना योग्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमरे राम का ना बन जाते बिगडे का खुसिया बदल गई मातम में ये क्या हो गया हैं लेकिन राम के मनना कोई गिला या शिक्वा है मात पिता के चरनों में फिर करके वो प्रैना कोप भवन से सिरी राम ने कर दिया है प्रस्था मरमस परसी घटना कैसे डीयस पाल कहें गाते गाते इस ब्रीतांत को आशू आज बहें फोजी सुरे सिक भी लिखते हुए काप रहे है हाथ मात शार दे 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 ना तुम थोड़ा मेरा साथ वरना आख से आसू मेरे छलक ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में स्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का ना बन जाते बिगडे कां मुरली धर्मा धव मदन नट खट नंद किशोर मुरली धर्मा धव मदन नट खट नंद किशोर अधरन पर मुरली सजी करती भाव विपोर रवातों करती भाव विपोर मुरम कुट सिर मात पल अधरन पर मुसकान मुरम कुट सिर मात पल अधरन पर मुसकान पीतां बर को धारते मुरली मनोहर शाम जै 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 शी यदू नंदन नमो नमो जगदिशी जै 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 शी यदू नंदन नमो नमो जगदिश चर्णन में बंदन करू देना हमें आशीश कनिया कानन कुंदल स्वर्ण के गलब जन्ती माल मोटे मोटे नेन तेरे अर घुंग राले बाल कनिया अर घुंग राले बाल यशुमत मां के लाल है नट खट नंद को पाल धेनु चरईया आप है आप ही है नंद लाल का नईया अप ही है नंद लाल श्री विष्नु अवतार है मुरलि धर महाराज श्री विष्नु अवतार है मुरलि धर महाराज शाम बरण में साज ते भगतों के सरताज कनिया भगतों के सरताज उंगली पर किरी वर धरा नाग आप नताए पूतन मारी आपने दाम वे कुंट लगाए पूतना दाम वे कुंट लगाए जग पालक श्री कृष्न है स्रिस्ट के आधार पावन चरण है आप के नमन है सो सो बार हमारा नमन है सो सो बार अधरों परवन सी सजी मीठी बजावे तान राधा सक्यन संकरे आपका गुण कान कनेया आपका गुण कान मधु बन बन सखियों के संग आप हो रास रचाए लीला धर लीला रचे अरू लीला दिखलाए सभी को मेत्र सुदामा का सफल जनम थे आप कराए मेत्र सुदामा का सफल जनम थे आप कराए अस्वन से चर्णन दुले सिंगा सन विटवाए सुदामा सिंगा सन विटवाए द्रापदी नैनन बेह रहे बीच सभा में नीर द्रापदी की नाज रखी आप बढ़ा है चीर कनईया आप बढ़ा है चीर दुर यो धन में वात जे साग विदुर घर खाए प्रेम के वश मेरे शाम जी भक्तन हित चले आए कनईया भक्तन हित चले आए कुपजा काकू बढ़ हरा पागल हाथ दिया मार कुपजा काकू बढ़ हरा पागल हाथ दिया मार पापि कंस कापने पल में किया संधार कनया कान हा तुम्हरे नाम के चंदन ने गुणगा चर्ण धूली से आपकी माते तिलक लगाए कनया माते तिलक लगाए आपकी मार